क्या आपको थर्ड पार्टी की वजह से बहुत ज़्यादा तकलीफ़ों का सामना करना पड़ा है? क्या थर्ड पार्टी ने अपने फ़ायदे के लिए आपका रिश्ता तोड़ा है? क्या आपके पार्टनर ने आपका दिल तोड़ा है? आपकी फीलिंग्स हर्ट की हैं? किसी और के पे भरोसा करके आपके भरोसे को तोड़ दिया है? तो आज की कहानी आपके लिए है, आज की रीडिंग आपके लिए है। तो चलिए शुरू करते हैं इस रीडिंग को और देखते हैं क्या बता रहे हैं ये कार्ड्स आप लोगों के बारे में। सो, नमस्ते दोस्तों, मैं Ritu Bhardwaj tarot reading 2190 से मेरे चैनल पर आप सभी का बहुत बहुत स्वागत करती हूँ। आशा करती हूँ आप सब लोग खुश होंगे, पॉजिटिव होंगे और आगे बढ़ रहे होंगे। सो, ये जनरल कलेक्टिव TIMELESS READING है। आप जब भी इस रीडिंग को देखेंगे ये आपके साथ रेजोनेट करेगी और जितना भी पार्ट रेजोनेट करेगा उतना आप रखिएगा, बाकी का छोड़ दीजिएगा। तो आज अलग अलग डेक से हम अलग अलग रीडिंग्स चेक करेंगे। पहले चेक करेंगे कुछ आपकी एनर्जीज, फिर चेक करेंगे क्या चल रहा है आपके पार्टनर और थर्ड पार्टी के बीच में, और फिर चेक करेंगे क्या कुछ एक्शन है आपके पार्टनर का आपके लिए या फिर थर्ड पार्टी के लिए। सो, अगर आप लोग अपनी पर्सनल रीडिंग्स बुक करना चाहते हैं तो डिस्क्रिप्शन बॉक्स में व्हाट्सएप ग्रुप का लिंक दिया हुआ है। सो व्हाट्सएप को ज्वाइन कीजिए, अपनी पर्सनल रीडिंग्स आप बुक करा सकते हैं, पर आपको ध्यान रखना है पर्सनल रीडिंग्स पेड होती हैं, चार्जेबल होती हैं। सो प्लीज़ सभी आप लोग मैसेज कीजिएगा, ओके। तो चलिए स्टार्ट करते हैं इस रीडिंग को। एक प्रेयर के साथ मैं इस रीडिंग को शुरू करूंगी। सबसे पहले इस डेक से हम देखेंगे आपकी एनर्जीज़ क्या आ रही हैं। So all the divine energies, Bajrang Bali universe angels, please viewers को बताइए क्या कुछ है इन व्यूअर्स की एनर्जीज़, क्या कुछ आ रही है व्यूअर्स की एनर्जीज़। सो चलिए पहले आपकी एनर्जीज़ को चेक कर लेते हैं। फाइन, लास्ट तक बने रहिएगा। हर साइन के लिए ये रीडिंग होती है, जनरल रीडिंग है और सबके लिए है, ओके। सो फर्स्ट कार्ड यहाँ पर आया है स्किज़ोफ्रेनिया का कार्ड, ओके। पहले कार्ड स्प्रेड लेते हैं। Compromise, fine, okay, exhaustion, friendliness, creative, okay, lovers. So ये आई हैं कुछ आपकी एनर्जीज, राइट। सो देखते हैं क्या आ रहा है। देखो, आपने आपके पार्टनर के साथ बहुत बहुत ज़्यादा प्यार किया है। आप में से कई लोग ऐसे हैं जिसने लिमिटलेस प्यार किया, जिसने कोई बाउंडेशंस नहीं रखी हैं प्यार के लिए। जो कुछ भी आपने चाहा आपने किया, ठीक है। जो कुछ भी आपको लगा इस रिश्ते को बेटर करने के लिए चाहिए आपने किया। आपकी कोई गलती नहीं, आपने कुछ किया नहीं, ठीक है। एंड कई लोग ऐसे हैं आप में से जिसने जिसको पता तक नहीं है कि आपके पार्टनर ने आपके पीठ पीछे क्या किया है, ठीक है। आप में से कई लोग ऐसे हैं जिन्होंने हर तरीके से साथ देने की कोशिश की, प्यार देने की कोशिश की, ख्याल रखने की कोशिश की, केयर किया एंड सिर्फ इसी पार्टनर के बारे में आपने सोचा है, आपने कभी कुछ और सोचा भी नहीं, किसी और चीज़ के बारे में कभी आपके दिमाग में भी नहीं आया कि कुछ इस तरीके की चीज़ें भी हमारे साथ हो सकती हैं, ठीक है। एंड बहुत कुछ बहुत कुछ यहाँ पर आप आप फील करते हो अपने पार्टनर के लिए। आज भी जो कुछ भी हुआ है आपके साथ, आज भी आप लोगों में से कई लोग ऐसे हैं जो आज भी लगातार प्यार कर रहे हैं, वेट कर रहे हैं अपने पार्टनर का कि कुछ भी ऐसा हो जाए और आपके पार्टनर आपके पास वापस लौट करके आ जाए, ठीक है। अगर ऐसा है तो कमेंट बॉक्स में ज़रूर लिखिएगा रीयूनियन, आपके विशेस कमेंट बॉक्स में ज़रूर लिखिएगा आप क्या चाहते हैं अपनी लाइफ के अंदर, ओके। क्योंकि जब आप लोग कमेंट्स लिखते हैं और हम उन कमेंट्स को रीड करते हैं तो कहीं ना कहीं हमारे थॉट्स के साथ कनेक्ट हो जाते हैं और प्रेयर्स में चले जाते हैं। सो लवर्स का कार्ड यही बता रहा है कि आप लोगों के दिल में आज भी बहुत ज़्यादा प्यार है। आप में से कई लोग ऐसे हैं जो जिन्होंने शुरुआत दोस्ती से की, ठीक है। हो सकता है आप दोनों का कोई बचपन का साथ हो या चाइल्डहुड फ्रेंडशिप हो, ठीक है, और बाद में आप लोग वापस मिले हो, ठीक है। आप में से कुछ लोग ऐसे हैं जिन्होंने रिश्ते निभाए ऐसे जैसे दोस्त निभाते हैं, ठीक है। आपने कभी कोई आ, कभी आपने कोई ऐसा डिमांड नहीं रखी, कभी आपने आ, कुछ गलत नहीं सोचा इनके बारे में, ना ही आपकी कोई इंटेंशन गलत रही है कभी भी इस रिलेशनशिप को लेकर के। बट यहाँ पर बहुत चीज़ें आपके साथ प्ले की गई हैं, ठीक है। कहीं ना कहीं आपको बहुत कॉम्प्रोमाइज़ेस करने पड़े हैं इस रिलेशनशिप के अंदर, ठीक है। आपको आपको ऐसा लगा एक राह पर, एक जगह पर आकर के कि आपकी लाइफ अटक गई है, ठीक है। आपकी लाइफ में अब खतरा ही खतरा है, आपकी इस रिलेशनशिप में बहुत ज़्यादा टेंशन्स हो गई हैं, अब ना आगे बढ़ पा रहे हो ना पीछे जा पा रहे हो। सो, बहुत ज़्यादा कॉम्प्रोमाइज़ेस आपने अपनी लाइफ में देखे हैं इस रिलेशनशिप के अंदर रहते हुए। सो, आपकी फीलिंग्स का बहुत ज़्यादा यहाँ पर फ़ायदा उठाया गया है, आपकी फीलिंग्स बहुत ज़्यादा हर्ट की गई हैं, आपको ऐसे रास्ते पर ला करके छोड़ दिया है कि आप बहुत आप बहुत अकेला फील कर रहे हो। आप चाहते भी हो इधर उधर देखना, लेकिन डर लग रहा है आपको, घबराहट होती है बहुत ज़्यादा, क्योंकि इतना कुछ आपने झेल लिया, बिल्कुल एग्जॉस्ट हो चुके हो आप, ठीक है। अब अब इससे ज़्यादा आप नहीं झेल पा रहे हो और बहुत मैनिपुलेशंस हुई हैं आपके साथ, किया इन्होंने लेकिन डाला सब आपके ऊपर, ठीक है। सारा कुछ झूठ बोला गया है आपसे, धोखा दिया गया है आपको, तो बहुत ज़्यादा आप एग्जॉस्ट हो रहे हो कि मैंने सब कुछ किया, मैंने हर तरीके से खुश करके देख लिया, मैंने हर तरीके से एफर्ट्स डाल के देख लिए, रिलेशनशिप को बेटर बनाने की कोशिश कर कर ली आपने, ठीक है। बहुत मिलना बिछड़ना, आना जाना चलता रहा आपके पार्टनर का, ठीक है, लेकिन धीरे धीरे करके बीच की दूरियां बढ़ती चली गई हैं, ठीक है। आप बहुत चाहते हो इनको, आज भी आप में से कई लोग आज भी बहुत ज़्यादा चाहते हैं आपके पार्टनर को, लेकिन एग्जॉस्टेड बहुत ज़्यादा फील कर रहे हैं और आपको ऐसा लगता है कि अब बहुत ज़्यादा मजबूरियां हो गई हैं, ठीक है, बहुत ज़्यादा दूरियां हो चुकी हैं आप दोनों के बीच में, राइट। क्योंकि आपके पार्टनर ने जो कुछ भी आपके साथ किया है, जो भी थर्ड पार्टी के साथ आपके पार्टनर गए हैं, है ना। उसने कहीं ना कहीं आपको बहुत घुटन होती है, अब आपका मन नहीं लगता, कहीं भी काम करने की इच्छा नहीं होती है, कुछ अच्छा नहीं लग रहा है, ठीक है। आपके पार्टनर ने अपने कमिटमेंट को तोड़ दिया है। आप में से कई लोग ऐसे भी हैं जो जिनके पार्टनर ने ब्लॉक कर दिया है, लिटरली ब्लॉक कर दिया है, ठीक है। ना तो कोई जवाब आ रहा है, ना कोई मैसेज आ रहा है, ना मिल रहे हैं, और हर तरीके से ब्लॉकेजेस दिखाई दे रहे हैं, ठीक है। बट यहाँ पर देखो एक कार्ड और आ रहा है जो कि ये बताता है कि आपके ऊपर ऊपर वाले का हाथ है, भगवान का हाथ है, आपके क्रिएटर का हाथ है। तो जिसने भी आपको बनाया है, जिस ईश्वर ने, जिस भगवान ने आपको बनाया है, उनका साथ आपके पास आज भी है। सो एक भरोसा बनाए रखिए, मेडिटेशन कीजिए, थोड़ा सा उनका ध्यान लगाइए, क्योंकि कहीं ना कहीं आपका मन भटक रहा है, ठीक है। जो कुछ भी आपकी ज़िंदगी में आपके साथ हुआ है वो आपको बहुत ज़्यादा परेशान कर रहा है। सो दुखों ने ज़रूर आपको घेर रखा है, लेकिन क्रिएटर आपको ये बता रहे हैं कि आपकी लाइफ में ये पल ज़रूर निकल जाएगा। आपकी ज़िंदगी में अभी जो भी आपके लिए ज़रूरी है अभी वो आपको दिया जा रहा है, ठीक है। भले ही अभी आपकी ज़िंदगी में दुख है, लेकिन इस ये जो आपकी लाइफ में जो दुख चल रहा है या ये जो पीरियड चल रहा है ये बहुत जल्द ख़त्म होने वाला है, ठीक है। सो ब्लेसिंग्स आपको दे रहे हैं यहाँ पर क्रिएटर, और आपको चाहते हैं कि आप अपनी लाइफ में परेशान ना हो, आगे बढ़ें, अपनी लाइफ में खुद पे थोड़ा सा फोकस करना शुरू कीजिए, क्योंकि बदलाव ही जीवन है, ठीक है। चेंजेस आते हैं लाइफ में, दुख के बाद सुख, सुख के बाद दुख आता ही है, ठीक है। सो चेंजेस, बदलाव का नाम ही ज़िंदगी है। सो आपकी लाइफ में जो आपके लिए अच्छा नहीं है, ठीक है, वो आपके ज़िंदगी से निकाल करके फेंक दिया जाता है, और जो आपके लिए अच्छा है वो ज़रूर आपके पास आता ही है। सो ये बता रहा है यहाँ पर क्रिएटर का कार्ड। अब कुछ देखने की कोशिश करते हैं हम यहाँ पर कि क्या कुछ चल रहा है आपके पार्टनर और थर्ड पार्टी के बीच में। सो चलिए दूसरे डेक से हम देखेंगे क्या चल रहा है आपके पार्टनर और थर्ड पार्टी के बीच में। So all the divine energies, Bajrangbali universe, angels, please बताइए क्या कुछ है इनके पार्टनर और थर्ड पार्टी के बीच में। सी देखो, आपकी लाइफ में बहुत ज़्यादा बहुत ज़्यादा परेशानियां दी हैं इन लोगों ने, ठीक है। सो चलिए देखते हैं क्या कुछ आ रहा है, क्या कुछ डिवाइन ने इनके लिए डिसाइड करके रखा हुआ है। सो देखिए, सबकी ज़िंदगी के सुख, सबकी ज़िंदगी के दुख का समय अलग-अलग है, ठीक है। सो अगर आप लोग ये सोच रहे हैं कि अभी आपकी लाइफ में दुख चल रहा है और उनकी लाइफ में बहुत खुशियाँ चल रही हैं, तो बिल्कुल अभी उनके दुखों का समय नहीं आया है। तो जैसे ही उनके दुखों का समय आएगा या जैसे ही उनके कर्मा का समय आएगा, वैसे ही ये सारे दुख उनको भी झेलने पड़ेंगे। जो कुछ भी उनके कार्मिक्स हैं वो उनको भी झेलने पड़ेंगे, ठीक है। सो ऐसा नहीं है कि वो खुश हैं अपनी ज़िंदगी में। देखिए, सी एट ऑफ कप्स का कार्ड आया है सबसे पहला। कैंसर, पाइसिस, स्कॉर्पियो, कर्क, मीन, वृश्चिक राशि आई है।
फाइन, किंग ऑफ पेंटिकल्स आया है, टॉरस, वर्गो, कैप्रिकॉन, वृषभ, कन्या, मकर राशि। Six of sword, Gemini, Libra, Aquarius, Mithun, Tula, Kumbh राशि। Queen of sword, very nice. Knight of pentacles, fine. देखो pentacles of and swords, right, okay. Three of cups का कार्ड आया है। वाओ, देखो कार्मिक्स देखो आप, ठीक है, क्या चल रहा है आपके पार्टनर और थर्ड पार्टी के बीच में। लास्ट तक ज़रूर बने रहिएगा, इंपॉर्टेंट रीडिंग यहाँ निकल करके आई है, ठीक है। एनर्जीज ब्रेक नहीं करनी है आपको। सो, क्या आ रहा है देखो, आपके जो पार्टनर है ना, कहीं ना कहीं अभी अटक गए हैं, ठीक है। बहुत ज़्यादा ये इनको ऐसा लग रहा है कि अब लाइफ ना यहाँ बहुत ज़्यादा पजल हो गई है, फंस के रह गई है। क्यों फंस के रह गई है? क्योंकि ये जो थर्ड पार्टी है ना, ये इसकी लाइफ में भी कुछ ना कुछ ज़रूर लोचा है, ठीक है। कोई ना कोई ऐसा थर्ड पर्सन इसकी लाइफ में भी है जिसकी वजह से अभी ये इनको इग्नोर कर रही है, आपके पार्टनर को इग्नोर कर रही है, आपके पार्टनर को कहीं ना कहीं ब्लॉक कर दिया है इसने, और इसकी लाइफ में कोई किसी और की एंट्री भी है, ठीक है। या तो कोई ये पास्ट लाइफ हो सकती है, पास्ट लाइफ से कोई पार्टनर है, या फिर कोई ऐसा इंसान है जिसकी वजह से आपके पार्टनर और इस थर्ड पार्टी के बीच में बहुत ज़्यादा प्रॉब्लम्स चल रही हैं, ठीक है। बहुत ज़्यादा चीज़ों को लेकर के स्टक हो गए हैं आपके पार्टनर। एंड वो एक होता है ना झटका लगना ज़िंदगी का कि ये क्या हो गया अचानक से, क्योंकि आपके साथ जो इन्होंने किया उसका उस टाइम तो इनको कोई दुख नहीं था, ठीक है, लेकिन अभी जो इनकी लाइफ में हो रहा है ना उसको लेकर के ये ज़रूर ज़रूर से ज़रूर परेशान हो रहे हैं, क्योंकि जो थर्ड पार्टी है ये बहुत ज़्यादा बहुत ज़्यादा मैनिपुलेटिव है, झूठ बोलती है, ठीक है, क्योंकि झूठ बोलकर ही इसने आपके पार्टनर के साथ रिश्ता बनाया। और कई थर्ड पार्टी ऐसी है जो कि रिश्ता बनाने के बाद अब झूठ बोल रही है, क्योंकि इसकी लाइफ में फिर से किसी और की एंट्री होती हुई दिखाई दे रही है। प्लस दूसरी ये भी चीज़ एक आ रही है कि आ, आपके फैमिली मेम्बर्स परेशान हो रहे हैं इस थर्ड पार्टी की वजह से, ठीक है। आपकी मदर के साथ इश्यूज़ आ रहे हैं इस थर्ड पार्टी की वजह से, सॉरी इनकी मदर के साथ इश्यूज़ आ रहे हैं थर्ड पार्टी की वजह से, क्योंकि कहीं ना कहीं मदर को भी इस थर्ड पार्टी ने बहुत ज़्यादा तंग करके रखा हुआ है, परेशान करके रखा हुआ है। एंड ये जो थर्ड पार्टी है ये बहुत बहुत ज़्यादा अथॉरिटेटिव है, ठीक है, अपनी चलानी है, अपनी बोलनी है, किसी की सुननी नहीं होती। सो अटेंशन सीकर है, ठीक है, दूसरों का अटेंशन इसके पास आ जाए। बहुत बहुत ज़्यादा इसको अपने ऊपर घमंड है, ठीक है, चाहे ये अपनी ब्यूटी को लेकर हो, चाहे अपनी स्मार्टनेस को लेकर हो, इसको घमंड बहुत ज़्यादा है अपने ऊपर थर्ड पार्टी को, ठीक है। और इसी ईगो के चलते इसने आपके पार्टनर का यूज़ किया और अब कहीं ना कहीं इनको इग्नोर करना शुरू कर दिया है, ब्लॉक करना शुरू कर दिया है, और अब किसी और की लाइफ में एंट्री होती हुई दिखाई दे रही है। मनी माइंडेड भी बहुत ज़्यादा है ये थर्ड पार्टी कहीं ना कहीं, ठीक है, मनी मनी माइंडेड है, आपके पार्टनर को काबू में ही इसने ये किया था ताकि आपके पार्टनर से पैसे ले सके एंड जो भी उससे यूज़ हो सकता है आपके पार्टनर का, जिस तरीके से भी वो अपनी अपनी खुद की ख्वाहिशें पूरी कर सकती है, वो सारी ख्वाहिशें पूरी करने के लिए ही आपके पार्टनर की लाइफ में ये आई है, ठीक है। लेकिन बहुत जल्द यहाँ पर एट ऑफ कप्स का कार्ड दिखा रहा है। देखो कार्मिक्स इसको बोलते हैं, कर्मा है तो क्लेम कीजिएगा कर्मा, क्योंकि यहाँ कर्मा यही बता रहा है कि जो कुछ भी इन्होंने आपके साथ किया है बहुत जल्द इनके पास लौट करके आ रहा है, ठीक है, बहुत जल्द लौट करके आ रहा है। सो यहाँ पर ये थ-, थर्ड पार्टी इनकी लाइफ से निकल जाएगी, ठीक है, बहुत जल्द निकल जाएगी और इनके इमोशंस धरे के धरे रह जाएंगे, क्योंकि दूसरे, दूसरे की ज़िंदगी में जहर घोलना ये त-, अभी बहुत अच्छा लग रहा है, ठीक है, लेकिन जैसे ही इनके ये कार्मिक शुरू होंगे ना, तब, तब इनको समझ में आएगा कि अच्छा ये चीज़ हमारे साथ भी हो सकती है। सो डेफिनेटली ये चीज़ इनके साथ भी बहुत जल्द होने वाली है कि इनका सेपरेशन आ रहा है धोखे की वजह से, किसी और की वजह से ही ये जो थर्ड पार्टी है ये आपके पार्टनर को छोड़ करके चली जाएगी और आपके पार्टनर अभी ब्लॉक फील कर रहे हैं, इनको ऐसा लग रहा है कि ये, ये इनको पछतावा हो रहा है अब कि ये इन्हों-, इनके साथ क्या हो रहा है। सो अब ये चीज़ें इनको समझ में आ रही हैं कि थर्ड पार्टी को अब पैसा और अपना कोई पर्पस सॉल्व करना था, जिसकी वजह से इसका पर्पस सारा सॉल्व हो चुका है और अब ये किसी और के साथ अटैच हो रही है। तो अब इनको ये बहुत ज़्यादा खुंदस हो रही है, बहुत ज़्यादा तकलीफ़ हो रही है और कहीं ना कहीं अब इनको आपकी तकलीफ़ का एहसास होगा, ठीक है। अब इनको समझ में आएगा कि किसी को दुख देना, किसी के साथ धोखा देना करना क्या होता है, जब ये थर्ड पार्टी भी इनको छोड़ करके चली जाएगी, राइट। सो अब देखते हैं इससे क्या रहेगा इनका नेक्स्ट एक्शन, because यहाँ तो थर्ड पार्टी का पत्ता गोल होता हुआ दिखाई दे रहा है, ठीक है। तो अब क्या ये प्लान कर रहे हैं, क्या कुछ सोच रहे हैं, क्या कुछ आ रहा है इनका next action. Divine please guide कीजिए, बजरंगबली प्लीज़ गाइड कीजिए, धन्यवाद, thank you so much. Okay, four of wand का कार्ड आ रहा है। सो इनको ऐसा लग रहा है कि अब ये रिश्ता तो ख़त्म होता हुआ हो रहा है, ठीक है। जैसे आपका रिश्ता, आपके साथ रिश्ता ख़त्म हुआ, वैसे ही यहाँ पर इनका ये रिश्ता ख़त्म होता हुआ दिखाई दे रहा है। और ये एक्शन यही बता रहा है कि अगर आप लोग चाहते हैं रीयूनियन तो डेफिनेटली ये आपके साथ कोई रीयूनियन प्लान करेंगे, ठीक है। कोई ना कोई चीज़ें या कुछ ना कुछ ज़रूर आपसे इस तरीके की बात की जाएगी जिससे कि आप दोनों का रीयूनियन हो जाए। लेकिन अगर आप लोग रीयूनियन नहीं चाहते हो, अगर आप लोग मूव ऑन कर चुके हो, अपनी लाइफ में आगे बढ़ चुके हो, तो डेफिनेटली यहाँ पर मूव ऑन ज़रूर लिखिएगा आप कमेंट बॉक्स के अंदर। और अगर आप लोग न्यू पार्टनर चाहते हैं अपनी लाइफ में तो लिखिएगा new partner, because new partner भी आपकी लाइफ में बहुत जल्द आता हुआ दिखाई दे रहा है। लेकिन अगर आप चाहते हैं रीयूनियन तो डेफिनेटली यहाँ पर ये कार्मिक्स इनके चल रहे हैं, कार्मिक्स ख़त्म होने के बाद इनकी अक्ल पूरी तरीके से ठिकानी आ जाएगी और ये आपके साथ रीयूनियन के बारे में सोचेंगे। थ्री ऑफ वॉन्ड, सो यहाँ पर देखो दूर से चीज़ें देखी जा रही हैं, आपको स्टॉक किया जा रहा है, आपके ऊपर नज़र रखी जा रही है।
ठीक है, आपके ऊपर बहुत ज़्यादा ध्यान दिया जा रहा है। अभी आप क्या कर रहे हो, क्या नहीं कर रहे हो, आगे बढ़ चुके हो, नहीं बढ़ चुके हो, आपकी तरफ अटेंशन आ गई है इनकी, ठीक है। अब ये चाह रहे हैं कि आपको स्टॉक करें, अब ये देख रहे हैं आपको हर तरीके से, हर तरफ से। टू ऑफ पेंटिकल्स, सो अभी इनकी लाइफ में बहुत प्रॉब्लम्स चल रही हैं, ठीक है। अभी ये जगल करते हुए दिखाई दे रहे हैं अपने फाइनेंसेस को लेकर के, पैसों को लेकर के। थर्ड पार्टी ने क्योंकि बहुत ज़्यादा दुखी किया हुआ है, तो फाइनेंसेस को लेकर कुछ इश्यूज़ आ रहे हैं इनकी लाइफ में। डिसीजंस नहीं बना पा रहे हैं, समझ नहीं पा रहे हैं कि ये क्या हो गया है इनकी लाइफ के साथ, ठीक है। किसी को मुंह दिखाने लायक बचे नहीं हैं, किसी से कुछ कह सकते नहीं हैं, ठीक है, क्योंकि जिस तरीके से आपको छोड़ करके गए थे, जिस तरीके से आपका दिल टूटा था और जो कुछ भी ड्रामा उस टाइम इन्होंने किया था, वो कहीं ना कहीं ड्रामा सेम चीज़ें अभी थर्ड पार्टी इनकी लाइफ में कर रही है। लवर्स का card, very nice, beautiful card. सारी ही राशियाँ यहाँ पर आ चुकी हैं। ओके, सो जेमिनाई मिथुन राशि यहाँ प्रोमिनेंटली आई है क्योंकि लवर्स का कार्ड्स दो बार आए हैं। तो जो कुछ आप फील कर रहे हो इनके लिए, कहीं ना कहीं वो ही ये चीज़ भी फील करते हुए यहाँ पे मुझे दिखाई दे रहे हैं, ठीक है। फीलिंग्स आ रही हैं। एट ऑफ वॉन्ड का कार्ड आया है। सो देखो बहुत बहुत जल्द जैसे इनका कर्मा आने वाला है। सो नेक्स्ट एक्शन कहीं ना कहीं आपकी तरफ एक प्रपोजल दे सकते हैं, आपको कम्युनिकेट कर सकते हैं, आपको कुछ ऑफ़र दे सकते हैं, ठीक है। कुछ इस तरीके की चीज़ें आपके पास आ सकती हैं। लेकिन मैं फिर यही चीज़ बोलूँगी, अगर आप लोग मूव ऑन कर चुके हैं, ठीक है, तो बहुत सोच समझ के आगे के स्टेप्स उठाइएगा कि अगर ये आपके पास आते हैं तो आपको इनको एक्सेप्ट करना है या फिर इनको यहाँ से अपनी ज़िंदगी से हमेशा के लिए निकाल देना है। एस ऑफ वॉन्ड का कार्ड, ओके। सो देखो अभी बहुत ज़्यादा थॉट्स, बहुत ज़्यादा थिंकिंग्स अभी इनके दिमाग में चल रही हैं, चीज़ों को लेकर के क्लैरिटी लाने की कोशिश कर रहे हैं, बिकॉज थर्ड पार्टी ने ऑलरेडी इनकी लाइफ हेल करके रखी हुई है, ठीक है। ऑलरेडी इनकी लाइफ में बहुत ज़्यादा ट्रबल्स चल रही हैं, बहुत परेशानियां चल रही हैं। देखो यही कर्मा है, ठीक है, कर्मा ऐसे ही वापस आता है। अभी भले ही आपको नहीं दिखाई दे रहा, अभी आप लोग भले ही लग रहा है आपको कि ये तो बहुत खुश है, लेकिन बहुत जल्द आगे आने वाले टाइम में चीज़ें इनको खुद भोगनी पड़ेंगी, इनको भुगतना पड़ेगा अपना कर्मा, एंड थर्ड पार्टी को भी भुगतनी पड़ेगी उसका कर्मा, क्योंकि सब चीज़ें सब चीज़ें बैकफायर ज़रूर होती हैं। किसी के इमोशंस के साथ खेलोगे, किसी की फीलिंग्स के साथ खेलोगे, हर्ट करोगे किसी को, आज उसका तकलीफ़ का दिन है, कल आपका तकलीफ़ का दिन आएगा। सो ये चीज़ ये लोग भूल जाते हैं, ठीक है। सो डेफिनेटली इनके कार्मिक्स बहुत जल्द इनकी तरफ आते हुए दिखाई दे रहे हैं। ओके, सो ये थे आज के कार्ड्स, ये थे आज की रीडिंग। आई होप आपके साथ रेजोनेट की होगी। अगर हाँ तो लाइक ज़रूर कीजिएगा, शेयर ज़रूर कीजिएगा। सब्सक्राइब कर लिया है तो very very thank you so much, नहीं किया है तो कर लीजिए और बेल आइकन को हिट कीजिएगा ताकि आगे आने वाले नोटिफिकेशंस आप तक टाइम से पहुंच सकें। Okay, Instagram, YouTube and Facebook, आप किसी भी सोशल मीडिया पे जा कर के हमें ज्वाइन कर सकते हैं। तो चलिए मिलते हैं अगले वीडियो में। Thank you and have a nice day.